वित्रों, बैंक वालों ने तो अपना ओफिस खुद किराए पे ले रखा है और मुझे होम लोन देने के लिए फोन पे फोन कर रहे हैं लोग तुमारी कितनी भी तारीफ क्यों ना कर ले लेकिन बीबी की नजर में तुम तो वो पती हो जो भगवान किसी को भी ना दे एक अधेड के विवाह का काड़ पढ़के आँखे भराई लिखा था हल्दी की रस्म के साथ डाई की रस्म भी प्राते साड़े आथ बजे से घूरे जा रही है भावी कहती है मैं भी तुँ देखूं तेरे भाईया कब तक अपनी तोन अंदर करके खड़े रहेंगे मित्रों बड़ी ही विकर समस्या है मास के साथ चस्मा पहनो तो आखों के आगे कोहरा चा जाता है और चस्मा हटाओ तो अंधेरा चा जाता है अध्यापक पपु तुम लेट क्यूं हुए पापा मम्मी लड़ रहे थे अध्यापक तुम क्यूं लेट हुए एक जूता मेरा पापा के पास था एक मम्मी के पास मित्रों रिस्ता खून का होता है और कुछ रिस्ते ऐसे भी होते हैं जो खून पीने वाले होते हैं फोटो खिचवाने के लिए खड़ा था सोचा था फोटोग्राफर बोलेगा स्माइल प्लीज लेकिन वोई बोला पेट अंदर प्लीज आज महौले में एक अंजान लड़की मिठाई बाट रही थी पूछा तो पता चला वो मिठाई इसलिए बाट रही थी क्योंकि उसने आज ही ब्रेक लगा के स्कूटी रोटी ऐसी वानी बोलिये कि जमके जगड़ा होई उससे कभी ना बोलिये जो आपसे तगड़ा होई मित्रों जिस दिन भी गंदी सट के उपर स्वेटर पैन लो उसी दिन दूप इतनी तेज निकलती है कि स्वेटर उतारना पड़ जाता है चलो बताओ रोंग को हिंदी में क्या कहते हैं जो गलत बताएगा वो उसको पार्टी देनी पड़ेगी मित्रों मैंने सोचा था दो साधिया करूंगा तो एक फीटेगी तो दूसरी बचा लेगी लेकिन रात को सपना देखा एक ने पकड़ रखा तो और दूसरी फीट रही थी कहते हैं महबद बहुत बुरी चीज है जिन्दगी बरबाद कर देती है तो दोस्तों नफरत कौन सा बैंक मेंनेजर बना देती है सत्य वचन मिडिल किलास वाले लड़के को अपना परसनल रूम और बैट साधिक के बाद ही नसीव होता है दोस्तों मुझे तो तारक महता का उल्टा चस्मा देखते हुए बारावस से उपरव्यदीत हो गए है लेकिन अभी तक ये पता नहीं चला आत्मा राम तुका राम भिडे किस सब्जेक्ट का पीचर है मित्रों शादी में सबसे बड़ा धोका तो तब होता है जब गाए के गुण बता कर दूले को चेरनी थमा दी जाती है मित्रों पत्नी अगर खूबसूरत ना हो तो पती दाएबाए देखता है और अगर पत्नी जादा खूबसूरत हो तो चारो और देखता है मित्रों सादी का लड़ू खाकर लोग तपस ताते हैं जब उन्हें नई-नई मिठाईया देखने को मिलती है मित्रों एक बात इाद रखना डीजल का रेट चाहे पेट्रोल से कितना व्यूप पर क्यों न हो जाए लेकिन वो कहलाएगा पेट्रोल पंप ही एक बार एक महिला अपनी स्कूटी में पहली बार पेट्रोल भवा ने पेट्रोल पम पहुची और पेट्रोल वाले से पूशा भईया क्या रेट है पेट्रोल का पेट्रॉल वाले ने कहा मैडम 90 रुपे इतने में महिला बोली भाया ठीक ठीक लगाओ साथ वाले में तो 80 रुपे मिल रहा है चारो और सन्नाटा कितने में पेट्रॉल वाले ने कहा साथ वाली मसीन में डीजल है कहो तो मैडम डीजल भर दू उम्र के उस पड़ाओ पर आ गए है जनाब की रोज दे, परपोज दे, हग डे, वेलेंटाइन डे, किसी भी डे से फरक नहीं पड़ता, फरक पड़ता है तो सिर्फ ग्रावी डे से संता बंता से ये करोना कैसे होता है, बंता चैस्ट कराने से